हेलो नमस्कार एवरीबॉडी, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Exam Soch पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम lucent किताब का निचोड़ करेंगे। lucent के 501 वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं। ये क्वेश्चन आपके हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप ssc cgl, mts, GD, UP police, Delhi police या फिर रेलवे एग्जाम, किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों चलिए फिर आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? 1921 में हुई थी दोस्तों। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना 1921 में हुई थी और इसका नया नाम अब हो गया है एसबीआई यानी कि state bank of India. CNG का पूर्ण रूप क्या होता है? सीएनजी का फुल फॉर्म होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, इसका फुल फॉर्म होता है। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? बिहार में स्थित है दोस्तों। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ये बिहार में स्थित है। थार के रेगिस्तान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? लूनी नदी जो है ये थार रेगिस्तान की सबसे लंबी नदी है। बाबर ने किस वर्ष में इब्राहिम लोदी को हराकर दिल्ली और आगरा पर कब्जा किया था? तो 1526 ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। पानीपत का प्रथम युद्ध 1556 ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था और इसके, इसने मुगल साम्राज्य की स्थापना की इब्राहिम लोदी को हरा करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में बाल, नाखून और त्वचा की सबसे ऊपरी परत को बनाने वाला प्रमुख पदार्थ कौन सा होता है? तो कैरोटीन होता है दोस्तों। बाल, नाखून और त्वचा जो बनी होती हैं ये कैरोटीन की बनी होती हैं। पानी में गुब्बारे फुलाने के लिए किस निष्क्रिय गैस का उपयोग किया जाता है? हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है। पहले राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किस वर्ष किया गया था? 1930 में किया गया था, 1930 में। किस महासागर में सबसे गहरा बिंदु चाबा गर्त स्थित है? हिंद महासागर में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, केरल में मनाया जाने वाला ओणम नामक भारतीय त्यौहार कितने दिनों तक चलता है? 10 दिनों तक चलता है। ओणम त्यौहार जो है ये 10 दिनों तक चलने वाला केरल का त्यौहार है। कौन सा लोक नृत्य असम की चाय जनजातियों द्वारा आयोजित किया जाता है? तो झूमर नृत्य है दोस्तों, झूमर नृत्य है जो असम की चाय जनजातियों के द्वारा आयोजित किया जाता है। समष्टि अर्थशास्त्र के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? जॉन मेनार्ड कीन्स हैं, जिन्हें समष्टि अर्थशास्त्र का जनक माना जाता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना को पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा में कब पेश किया गया था? 13 दिसंबर 1946 को पेश किया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा में, और बाद में यही प्रस्तावना के रूप में भारतीय संविधान में ऐड किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की नदियों को आपस में जोड़ने वाली पहली परियोजना कौन सी थी? केन बेतवा परियोजना थी दोस्तों, केन बेतवा परियोजना थी। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस वर्ष से लागू हुआ था? 1856 से लागू किया गया, 1856 से। किस वर्ष से कबड्डी को एक पूर्ण खेल के रूप में एशियाई खेलों में शामिल किया गया था? 1990 से शामिल किया गया, 1990 से। अचंता शरत कमल किस खेल से संबंधित हैं? ये टेबल टेनिस से संबंधित है दोस्तों। शरत कमल जो हैं ये टेनिस, टेबल टेनिस से रिलेटेड हैं। अगला प्रश्न है कि किस वर्ष में गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे? 1931 में किए गए थे, 1931 में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार देश के नागरिकों को प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण का अधिकार प्राप्त है? तो अनुच्छेद 21 है दोस्तों, आर्टिकल 21 है, जिसके तहत भारतीय नागरिकों को प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त है। और दोस्तों अनुच्छेद 21 और 20 जो हैं ये आपातकाल में भी निलंबित नहीं होते हैं, ये आपातकाल में भी निलंबित नहीं होते हैं। अनुच्छेद 20 और 21 जो हैं ये आपातकाल में भी निलंबित नहीं किए जा सकते हैं। उत्तर प्रदेश के बाद किस राज्य में लोकसभा सीटों की संख्या सबसे अधिक है? तो उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या 80 है और उसके बाद में महाराष्ट्र राज्य में लोकसभा सीटों की संख्या 48 है। मनुष्य में कितने युग्म गुणसूत्र होते हैं? तेईस युग्म गुणसूत्र होते हैं, तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं, यानी कि कुल छियालीस गुणसूत्र होते हैं। एग्जाम वॉरियर्स नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? ये पुस्तक दोस्तों नरेंद्र मोदी की हैं। एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक जो है ये नरेंद्र मोदी की हैं। सांची को किस वर्ष यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था? उन्नीस सौ नवासी में घोषित किया गया था। भारतीय सेना दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। रॉबर्ट क्लाइव किस वर्ष भारत आया था? सत्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में भारत आया था रॉबर्ट क्लाइव। बाणभट्ट ने किस राजा की जीवनी लिखी थी? हर्षवर्धन की जीवनी लिखा था बाणभट्ट ने। हर्षवर्धन की जीवनी लिखा था और हर्षवर्धन की जीवनी का नाम है हर्षचरित। हर्षवर्धन की जीवनी का नाम क्या है? हर्षचरित है हर्षवर्धन की जीवनी का नाम, जिसे लिखा था बाणभट्ट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किस गुरु के द्वारा किया गया था? गुरु अंगद देव के द्वारा किया गया था। कौन सा विटामिन एक निष्क्रिय विटामिन डी है? एर्गोकैल्सीफेरोल जो है ये एक निष्क्रिय विटामिन डी होता है। लखनऊ के बुनकरों की अद्वितीय पारंपरिक कढ़ाई की कला क्या कहलाती है? चिकनकारी कहलाती है। महिला उद्यमिता दिवस कब मनाया जाता है? उन्नीस नवंबर को मनाया जाता है। उन्नीस नवंबर को महिला उद्यमिता दिवस मनाया जाता है। Next question, William Jones cup किस खेल से संबंधित है? बास्केटबॉल से रिलेटेड है। विलियम जोन्स कप जो है बास्केटबॉल से रिलेटेड है। स्नेक बोर्ड रेस किस त्यौहार की एक अनूठी विशेषता है? ओणम त्यौहार की अनूठी विशेषता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति के पास किसी दोषी व्यक्ति की सजा को कम करने या उसे माफी देने की शक्ति होती है? तो अनुच्छेद बहत्तर के तहत होती है। आर्टिकल 72 में बताया गया है कि भारत के पास क्षमादान की शक्तियां होंगी, ये आर्टिकल 72 में बताए गए हैं। हुंडरू झरना किस नदी पर अवस्थित है? स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न, हड़प्पा लिपि के 10 बड़े आकार के चिन्हों वाला एक शिलालेख किस स्थान पर पाया गया था? धौलावीरा स्थान पर पाया गया था। किसी तरल पदार्थ द्वारा लगाए जाने वाले आकर्ष घर्षण बल को क्या कहा जाता है? ड्रैग कहते हैं, ड्रैग कहा जाता है। भारतीय वन्य जीव अधिनियम 1972 की अनुसूचियों में से किस अनुसूची के तहत गंगा के डॉल्फिन संरक्षित किए गए हैं? पहली अनुसूची के तहत गंगा के डॉल्फिन को संरक्षित किया गया है, पहली अनुसूची के तहत। और गंगा डॉल्फिन जो है ये भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है दोस्तों। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव अगर पूछा जाए कौन सा है तो राष्ट्रीय जलीय जीव है दोस्तों गंगा डॉल्फिन, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। उत्तर भारत की कौन सी नदी बेरीनाग का मुख्य जल स्रोत है? झेलम नदी है दोस्तों, झेलम नदी। किस संविधान संशोधन के तहत गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था? तो छप्पनवा संविधान संशोधन है जिसके तहत गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। किसी कठोर वस्तु से टकराने पर घंटी जैसी ध्वनि उत्पन्न करने, करने के धातु के गुण को क्या कहा जाता है? ध्वन्यात्मकता कहते हैं दोस्तों, ध्वन्यात्मकता कहा जाता है। जमात खाना मस्जिद का निर्माण दिल्ली में किसने करवाया था? खिज्र खां ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में साइमन कमीशन के आने से पूर्व कौन सी घटना घटी थी? काकोरी षड्यंत्र की घटना घटी थी। किस वैज्ञानिक ने कोशिका में पाए जाने वाले द्रव पदार्थ के लिए प्रोटोप्लाज्म शब्द का प्रयोग किया था? पुरकिंजे ने किया था दोस्तों। प्रोटोप्लाज्म शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम पुरकिंजे ने किया था। हड़प की नीति किसने लागू की थी? लॉर्ड डलहौजी ने लागू किया था दोस्तों। लॉर्ड डलहौजी ने हड़प की नीति यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की शुरुआत किसने की थी? तो लॉर्ड डलहौजी ने किया था। अंग्रेजों द्वारा पंजाब का विलय करते समय ब्रिटिश भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड डलहौजी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पंचायत राज संस्थाओं को बढ़ावा देना किस अधिनियम का उद्देश्य है? संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे का उद्देश्य है। कृत्रिम वर्षा के लिए किस रसायन का उपयोग किया जाता है? सिल्वर आयोडाइड का उपयोग किया जाता है कृत्रिम वर्षा के लिए। अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर को अंग्रेजों ने रंगून, रंगून जेल किस वर्ष कैद किया था? रंगून जेल में कब कैद किया था बहादुर शाह जफर को? तो अठारह सौ अट्ठावन में कैद किया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अठारह सौ अट्ठावन में बहादुर शाह जफर को अंग्रेजों के द्वारा कैद कर लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्तचाप के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग करते हैं रक्तचाप को मापने के लिए। भारत के कुछ हिस्सों में किसान मो-, किसान पोला त्यौहार किसकी पूजा करके मनाते हैं?
बैल की पूजा करके मनाते हैं किसान पोला त्यौहार। कुतुब मीनार के पांचवें तल का निर्माण किसके शासनकाल के दौरान किया गया था? फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में कुतुब मीनार के पांचवें तल यानी कि पांचवें मंजिल का निर्माण किया गया था फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल के दौरान। और कुतुब मीनार के निर्माण किसने शुरू कराया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू कराया था और इसे पूर्ण कराया था दोस्तों इल्तुतमिश ने। स्वतंत्र अवध वंश की नींव किसके द्वारा रखी गई थी? शाह आदत खां के द्वारा स्वतंत्र अवध वंश की अवध नींव वंश की नींव रखी गई थी शाह आदत खां के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम ने भारत में वंशानुक्रम के नियम को कब त्याग दिया था? 1956 में त्याग दिया था। कदम बांध किस नदी के संगम पर स्थित है? कदम और गोदावरी नदी के संगम पर स्थित है कदम बांध। अवध को अशांत क्षेत्र घोषित करने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जिससे इसे ब्रिटिश नियंत्रण में लाना आवश्यक हो गया था? तो लॉर्ड डलहौजी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। लॉर्ड डलहौजी ने, जो कि उस समय वहां के गवर्नर जनरल थे। दोस्तों हमने एक ई बुक लॉन्च की है, प्राचीन भारत का इतिहास। इस ई बुक की खास बात यह है कि इसमें दोस्तों लिमिटेड चीज़ें हैं, यानी कि जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हैं वही चीज़ें इस ई बुक में रखी गई हैं, फालतू चीज़ें इस ई बुक में नहीं रखी गई हैं। तो अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो इसे बाय ज़रूर करिएगा दोस्तों। ये आपके हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप SSC C D, C G L, M T S, C P O, railway, B P S C, U P police, Delhi police, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें history पूछी जाती है, उन सभी एग्जाम के लिए ये ई बुक इंपॉर्टेंट है। इसका डेमो भी आप देख सकते हैं दोस्तों, इसका डेमो भी आप देख सकते हैं। कुछ इस तरह से इस ई बुक को डिजाइन किया गया है, कुछ इस तरह से इस ई बुक को डिजाइन किया गया है और हर एक चैप्टर के बाद उस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी प्रश्न पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं उन प्रश्नों को भी इस ई बुक में रखा गया है, ताकि आप साथ ही साथ प्रैक्टिस भी कर सकें, जिससे आपको एक आइडिया लग सके कि एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसे बाय ज़रूर करिएगा दोस्तों। मात्र फिफ्टी नाइन रुपये की ये ई बुक है, फिफ्टी नाइन रुपये की ये ई बुक है और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस ई बुक का लिंक मिल जाएगा। फिफ्टी नाइन रुपये की ये ई बुक है, मात्र फिफ्टी नाइन रुपये की। इसके अलावा दोस्तों आप इस ई बुक को भी जरूर बाय करिएगा, जीके संजीवनी ई बुक को। इसमें दोस्तों पाँच हज़ार से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि आपके हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। इतिहास, संविधान, भूगोल, अर्थशास्त्र, समान विज्ञान और इसके अलावा स्टैटिक जीके के भी क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किए गए हैं। तो अगर आपने इसे अभी तक बाय नहीं किया है तो इसे बाय ज़रूर करिएगा दोस्तों। ये भी ई बुक है मात्र फिफ्टी नाइन रुपये की, उनसठ रुपये की ये ई बुक है, तो इसे आप जरूर बाय करिएगा दोस्तों। पाँच हज़ार से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस ई बुक में दिए गए हैं। इस ई बुक को दोस्तों कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है, इस ई बुक को कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है। हर क्वेश्चन को बेहतरीन तरीके से इस ई बुक में रखा गया है, तो इसे आप बाय जरूर करिएगा दोस्तों। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मात्र फिफ्टी नाइन रुपये की ये ई बुक है। तो चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं।
हमारा अगला क्वेश्चन है कि संविधान की प्रस्तावना में कौन सा शब्द भारत को पूर्ण राजनीतिक स्वतंत्रता और सर्वोच्च शक्ति वाले देश के रूप में वर्णित करता है? तो संप्रभु शब्द है दोस्तों, संप्रभु शब्द है जो कि कहाँ पर दिया गया है? संविधान की प्रस्तावना में दिया गया है। संविधान की प्रस्तावना में संप्रभु शब्द दिया गया है। मानव दृश्य प्रणाली द्वारा अनुभव किए जाने वाले प्रकाश को मापने के लिए विज्ञान प्रकाश मिति का मूल एसआई मात्रक क्या है? कैंडेला होता है। इब्राहिम लोधी को पराजित करने के बाद भारत का पहला मुगल सम्राट कौन बना था? बाबर बना था दोस्तों, बाबर इब्राहिम लोधी को पराजित करके भारत का पहला मुगल सम्राट बना था। कब बना था? 1526 ईस्वी में बना था। आबोर की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित हैं? अरुणाचल प्रदेश में स्थित हैं। मुंबई में पहली सूती कपड़ा मिल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? अठारह सौ चौवन ईस्वी में की गई थी। पंजाब से निकलने वाली पांच नदियां पाकिस्तान के मिथनकोट में किस नदी पे किस नदी में मिल जाती हैं? सिंधु नदी में मिल जाती हैं। मिजोरम के लोगों का पारंपरिक बांस नृत्य क्या कहलाता है? चेराव कहलाता है दोस्तों। मिजोरम के लोगों का पारंपरिक जो बांस नृत्य होता है उसे चेराव कहा जाता है। अगला प्रश्न, 1708 ईस्वी में गुरु गोविंद सिंह जी की मृत्यु के बाद खालसा ने किसके नेतृत्व में मुगल साम्राज्य के खिलाफ विद्रोह किया था? बंदा बहादुर के नेतृत्व में किया था। ला लीगा का खिताब किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल खेल से संबंधित हैं। तो ऐसा मलिक किस खेल से संबंधित हैं? ये गोल्फ से संबंधित हैं। तो ऐसा मलिक जो हैं ये गोल्फ से रिलेटेड हैं। अगला प्रश्न है कि सरयू नदी किस नदी की सहायक नदी है? शारदा नदी की सहायक नदी है सरयू नदी, और सरयू नदी के तट पर ही रामनगरी यानी कि अयोध्या स्थित हैं। विटीकल्चर किसे कहा जाता है? अंगूर की खेती को कहते हैं। विटीकल्चर किसे कहते हैं? अंगूर की खेती को कहा जाता है। अगला प्रश्न, अठारह सौ सत्तावन तक भारत के मुगल सम्राटों का लगभग 200 वर्षों तक निवास स्थान क्या रहा है? लाल किला था। विद्युत परिपथ को व्यवस्थित करने या इसे पूर्ण करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? स्विच का प्रयोग किया जाता है। हीलियम के द्विचार्जित आयन क्या कहलाते हैं? अल्फा कण कहलाते हैं। भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद सहकारी समितियों के संवर्धन से संबंधित है? तो अनुच्छेद 43 बी है दोस्तों, आर्टिकल 43 बी है जो सहकारी समितियों से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संसद द्वारा भारतीय जीवन बीमा निगम अधिनियम कब पारित किया गया था? 1956 में पारित किया गया था। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को मनाया जाता है। सुमो कुश्ती प्रतियोगिता की उत्पत्ति किस देश से हुई थी? जापान देश से हुई थी दोस्तों। जापान में सुमो कुश्ती प्रतियोगिता की शुरुआत हुई थी सबसे पहले। टू लाइफ्स पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? विक्रम सेठ के द्वारा लिखी गई हैं। अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में मुंबई का पहला नगर आयुक्त किसे नियुक्त किया गया था? आर्थर क्राफर्ड को नियुक्त किया गया था। आर्थर क्राफर्ड को पहला आयुक्त नियुक्त किया गया था मुंबई शहर का।
किस अधिनियम के तहत केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का गठन किया गया था? तो प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1974 के तहत किया गया था, जो कि जल के लिए था दोस्तों, जल के लिए। तलाजा गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? गुजरात में स्थित हैं। तलाजा की जो गुफाएं हैं ये गुजरात राज्य में स्थित हैं। जनता द्वारा मुद्रा के रूप में अपने पास रखे गए धन और उसके द्वारा बैंक जमा धन के अनुपात को क्या कहा जाता है? मुद्रा जमा अनुपात कहते हैं, मुद्रा जमा रेशियो कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किस शहर में सप्तक संगीत समारोह मनाया जाता है? अहमदाबाद में मनाया जाता है दोस्तों, अहमदाबाद शहर में सप्तक संगीत समारोह मनाया जाता है। भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची दल बदल के आधार पर किसी व्यक्ति की संसद या राज्य की विधानसभा या विधान परिषद के सदस्य होने की अयोग्यता से संबंधित हैं? तो दसवीं अनुसूची है दोस्तों, दसवीं अनुसूची जो कि बानवे संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में जोड़ी गई थी। कब? अठारह सौ पचासी, उन्नीस सौ पचासी में दोस्तों, अठारह, उन्नीस सौ पचासी में, नाइनटीन एट्टी फाइव में जोड़ी गई थी बानवे संविधान संशोधन के द्वारा दसवीं अनुसूची जो कि दल बदल कानून से संबंधित हैं। भगवान शिव के अवतार को समर्पित कादरी मंजुनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक के मंगलुरु में स्थित है, कर्नाटक के मंगलुरु शहर में। भारतीय सशस्त्र बल वयोवृद्ध दिवस कब मनाया जाता है? चौदह जनवरी को मनाया जाता है। ज्ञात्रक क्षत्रिय वंश के प्रमुख पुत्र कौन थे? वर्धमान महावीर थे। संवाद कौमुदी नामक अखबार की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने किया था। राजा राम मोहन राय ने संवाद कौमुदी की रचना की थी। मीर जाफर को किस वर्ष पुनः बंगाल के नवाब के रूप में प्रतिष्ठित किया गया था? सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में किया गया था। युमथांग घाटी किस राज्य में स्थित है? सिक्किम में स्थित है दोस्तों, सिक्किम राज्य में युमथांग घाटी स्थित है। युमथांग घाटी कहाँ पर है? सिक्किम राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीमोग्लोबिन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? एनीमिया का रोग होता है दोस्तों, एनीमिया रोग जो है हीमोग्लोबिन की कमी के कारण होता है। कर्नाटक के पठार के पहाड़ी खंडों के लिए कौन सा शब्द प्रयोग किया जाता है? मालनाड शब्द प्रयोग किया जाता है। मोहम्मद बिन तुगलक ने सस्ती धातु से बनी मुद्रा का इस्तेमाल अपने सैनिकों को भुगतान करने के लिए किया, जिसे क्या कहा जाता है? टोकन कहते थे दोस्तों, टोकन कहा जाता था। गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ पर स्थित है? पिंजौर में स्थित है, पिंजौर शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अरावली पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी किस राज्य में स्थित है? राजस्थान में स्थित है, जो कि गुरु शिखर है। 1925 में घटित कौन सा षड्यंत्र ट्रेन की डकैती से संबंधित है? तो काकोरी षड्यंत्र है दोस्तों, काकोरी षड्यंत्र है जो कि ट्रेन की डकैती से संबंधित है, 1925 में किया गया था।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र अध्यक्ष कौन थे जिन्होंने निर्वाचित होने के बाद भी अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था? सुभाष चंद्र बोस थे। इन्होंने उन्नीस सौ पैंतालीस में अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। उन्नीस सौ उनतालीस में दोस्तों, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ उनतालीस में, उन्नीस सौ अड़तीस होगा, उन्नीस सौ अड़तीस में इन्होंने इस्तीफा दे दिया था और उन्नीस सौ पैंतालीस में इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। अध्यक्षता के बाद फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी उन्नीस सौ उनतालीस में। उन्नीस सौ अड़तीस में इन्होंने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। जबाई नदी किस नदी की सहायक नदी है? लूनी नदी की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान का सोलहवां संविधान संशोधन अधिनियम 2015 भारत और इसके किस पड़ोसी देश की सीमा को संशोधित किया गया था? बांग्लादेश को संशोधित किया गया था दोस्तों, भारत और बांग्लादेश को। बिंचुडो नृत्य मुख्यतः किस राज्य से संबंधित हैं? गुजरात से संबंधित हैं। भारत के प्राचीन इतिहास के संदर्भ में अशोक स्तंभ का संबंध किस स्थान से है? सांची से है दोस्तों, सांची से। सुभाष चंद्र बोस ब्रिटिश सरकार की नजरबंदी से किस वर्ष भाग निकले थे? 1941 में भाग निकले थे, 1941 में। अगला प्रश्न है, सालार जंग संग्रहालय किस शहर में स्थित है? हैदराबाद में स्थित है। चाणक्य किसके शासनकाल में प्रधान आमद थे? चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में प्रधान आमद थे चाणक्य। चाणक्य जो थे इनकी पुस्तक है दोस्तों अर्थशास्त्र। अर्थ, अर्थशास्त्र पुस्तक अगर पूछा जाए किसकी है तो ये पुस्तक है दोस्तों चाणक्य की, चाणक्य यानी कि कौटिल्य की। इस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत संवैधानिक संशोधन विधेयक के लिए राष्ट्रपति को अपनी सहमति देना अनिवार्य कर दिया गया था। चौबीसवां संविधान संशोधन 1971 था दोस्तों, ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट 1971 था। शरीर की रचना का अध्ययन करने वाले विज्ञान को क्या कहा जाता है? एनाटॉमी कहा जाता है। किस नियम के अनुसार दो वस्तुओं के बीच लगने वाला बल उनके द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होता है? गुरुत्वाकर्षण बल के नियम के अनुसार होता है। गुरुत्वाकर्षण बल के नियम के अनुसार, जिसे दिया था दोस्तों सर आइजैक न्यूटन ने। नीलगिरी पहाड़ियों में कौन सी जनजातियां पाई जाती हैं? टोडा जनजाति पाई जाती हैं। जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है जेट इंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मलेरिया के परजीवी के वाहक के रूप में कौन कार्य करता है? मादा एनाफिलीज मच्छर कार्य करता है। कुलिक पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है? पश्चिम बंगाल में स्थित है। अवध किसान सभा की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1920 में, 1920 में की गई थी। एक्जिमा रोग का संबंध मानव शरीर के किस अंग से है? त्वचा, त्वचा से है दोस्तों। एक्जिमा रोग जो होता है ये त्वचा में होता है।
अगला प्रश्न है कि धान की उपज के लिए किन परिस्थितियों की आवश्यकता होती है? उच्च तापमान, उच्च आर्द्रता और वर्षा की आवश्यकता होती है धान की उपज के लिए। सिरोही सिरोही राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मणिपुर राज्य में स्थित है। पंचशील शब्द किस नीति से संबंधित है? भारत की विदेश नीति से संबंधित है पंचशील शब्द। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासन से संबंधित है? तो अनुच्छेद दो सौ से दोस्तों आर्टिकल 239 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति कमला हैरिस का मूल परिवार भारत के किस राज्य से संबंधित है? भारत के तमिलनाडु राज्य से संबंधित है दोस्तों। कमला हैरिस का जो परिवार है वो तमिलनाडु राज्य में निवास करता है। किस देश की औसत आय की गणना कैसे की जाती है? किसी देश की औसत आय यानी कि एवरेज इनकम की गणना कैसे की जाती है? तो उस देश की कुल आय को उस देश की कुल जनसंख्या से विभाजित करके की जाती है एवरेज आय की गणना। विश्व दर्शन दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? नवंबर के तीसरे गुरुवार को मनाया जाता है विश्व दर्शन दिवस। ड्यूटेरियम और ट्राइटियम क्या हैं? ये हाइड्रोजन के समस्थानिक होते हैं दोस्तों। हाइड्रोजन के आइसोटोप्स होते हैं ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस स्थान पर हड़प्पा संस्कृति की अग्नि वेदियां पाई गई थी? लोथल में पाई गई थी दोस्तों, लोथल में। लोथल वर्तमान समय में कहां पर है? गुजरात राज्य में लोथल वर्तमान समय में स्थित है। अर्थशास्त्र में जीएनपी का पूर्ण रूप क्या है? जीएनपी का फुल फॉर्म होता है ग्रास नेशनल प्रोडक्ट होता है जीएनपी का फुल फॉर्म। लाला लाजपत राय किस दल के सदस्य थे? गरम दल के सदस्य थे। प्रायद्वीपीय भारत की पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे बड़ी नदी कौन सी है? नर्मदा नदी है दोस्तों, नर्मदा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में छह वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए प्रारंभिक बाल्यावस्था देखरेख और शिक्षा का प्रावधान है? तो अनुच्छेद 45 के तहत है दोस्तों, आर्टिकल 45 के तहत हैं। आदि कैलाश पर्वत किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड राज्य में स्थित है। डुगोंग किस भारतीय केंद्र शासित प्रदेश का राज्य पशु है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का प्रसिद्ध पारंपरिक त्यौहार छठ पूजा किस देवता को समर्पित है? सूर्य देवता को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कबनी नदी किस नदी के सहायक नदी है? कावेरी नदी के सहायक नदी है कबनी नदी। भारत की संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान को किस वर्ष अपनाया गया था? 1950 में अपनाया गया था दोस्तों, 1950 में राष्ट्रगान को अपनाया गया था। 1950 को डेट भी आप याद रखिए दोस्तों, डेट भी आप याद रखिएगा, 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था राष्ट्रगान जनगणमन को, और इसी दिन राष्ट्रगीत को भी अपनाया गया था, राष्ट्रगीत को भी इसी दिन अपनाया गया था।
अगला प्रश्न है कि वारली चित्रकला किस राज्य की वारली जनजाति के लोगों द्वारा निर्मित आदिवासी कला की एक शैली है? तो महाराष्ट्र की है दोस्तों, महाराष्ट्र राज्य की। किसी पिंड के संवेग को कैसे परिभाषित किया जाता है? द्रव्यमान और वेग के गुणनफल के रूप में संवेग को परिभाषित किया जाता है, यानी कि P बराबर क्या होता है? MB होता है। P क्या होता है? संवेग होता है, M होता है मास यानी कि द्रव्यमान, और B होता है दोस्तों वेलोसिटी यानी कि वेग। गौतम बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ था? बोध गया बिहार में प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य में हार्पीज नामक रोग किसके द्वारा फैलता है? विषाणु के द्वारा फैलता है, वायरस के द्वारा फैलता है। विश्व निमोनिया दिवस कब मनाया जाता है? 12 नवंबर को मनाया जाता है। हवा महल स्मारक कहाँ पर स्थित है? राजस्थान राज्य में स्थित है। किसी देश के कुल आर्थिक उत्पादन का माप क्या है? वास्तविक जीडीपी है दोस्तों, रियल ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है, यानी कि रियल रियल जो है वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद होता है। भारत में कौन सा पुर्तगाली वायसराय था? फ्रांसिस्को डी अल्मेडा जो है ये भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय था जो भारत आया था। किस राजवंश के तहत कदमाई भू राजस्व एक रूप था? चोल राजवंश में था दोस्तों, चोल राजवंश में कदमाई जो है एक भू राजस्व था। सेबी का मुख्यालय किस राज्य में स्थित है? मुंबई शहर में, मुंबई शहर में स्थित है सेबी का हेडक्वार्टर। ध्वनि यांत्रिक तरंग किस माध्यम में यात्रा नहीं कर सकती है? निर्वात में ध्वनि यांत्रिक तरंग जो है, ध्वनि तरंग जो है निर्वात में प्रवेश नहीं करती, नहीं कर, यात्रा कर सकती हैं। लेकिन जो प्रकाश होता है दोस्तों, प्रकाश की सबसे ज़्यादा चाल अगर पूछा जाए किसमें होती है तो निर्वात में होती है प्रकाश की सबसे ज़्यादा चाल। शहद के लिए मधुमक्खियों का पालन और रख रखाव क्या कहलाता है? एपीकल्चर कहलाता है। चीटों के चींटी के काटते समय त्वचा में इंजेक्ट किया जाने वाला अम्ल कौन सा है? फार्मिक अम्ल होता है, यानी कि चींटी के जो डंक होती है उसमें फार्मिक अम्ल होता है। भारत के संविधान का कौन सा प्रावधान संसद के साधारण बहुमत द्वारा संशोधित किया जा सकता है? तो संसद में कोरम जो होता है ये साधारण बहुमत के द्वारा संशोधित किया जा सकता है। कुबैत उल इस्लाम मस्जिद कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में स्थित है। तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी के दौरान पंजाब में कौन सी जनजाति का प्रमुख प्रभुत्व था? खोखर जनजाति का प्रभुत्व था तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलिफेंटा की गुफाओं में किस संप्रदाय से जुड़े शैव मंदिरों का संग्रह है? शैव संप्रदाय से जुड़े शैव मंदिरों का संग्रह है एलिफेंटा की गुफाओं में। भारत के कितने राज्यों की सीमा सिक्किम से जुड़ी है? तो भारत का केवल एक राज्य है दोस्तों, पश्चिम बंगाल, जो सिक्किम के साथ अपनी सीमा साझा करता है। भारत में वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? 1980 में, 1980 में पारित किया गया था।
अगला प्रश्न है कि तिब्बत, भारत और बांग्लादेश से होकर बहने वाली नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्र नदी है। Next question, the rule breakers नामक पुस्तक के लेखक कौन है? द रूल ब्रेकर्स पुस्तक जो है ये प्रीति सेनान की पुस्तक है। प्रीति सेनान सेनाय की पुस्तक है दोस्तों, प्रीति सेनाय की पुस्तक है। जड़त्व को किसके द्वारा मापा जा सकता है? द्रव्यमान के द्वारा जड़त्व को मापा जा सकता है। बंगाल टाइगर को किस वर्ष भारत का राष्ट्रीय पशु स्वीकार किया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर में स्वीकार किया गया था। चार मीनार कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद में स्थित है दोस्तों, हैदराबाद में चार मीनार स्थित हैं। भारत का पहला आर्थिक सर्वेक्षण कब प्रस्तुत किया गया था? उन्नीस सौ पचास इक्यावन में भारत का पहला आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत किया गया था नाइनटीन फिफ्टी फिफ्टी वन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार पहली बार किस वर्ष प्रदान किए गए थे? उन्नीस सौ पैंसठ में पहली बार ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किए गए थे। आर्य समाज की स्थापना करते समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक थे दोस्तों। लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक जो हैं आर्य समाज की स्थापना के समय भारत के वायसराय थे। और आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना किया था। दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। सिरका के रूप में कौन सा अम्ल जाना जाता है? एसेटिक अम्ल जो है, एसेटिक अम्ल जो है ये सिरका में पाया जाता है। अरुणाचल प्रदेश में स्थित सबसे ऊंची चोटी, ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? कांगटो है दोस्तों। कांगटो जो है ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। अगला क्वेश्चन, सांडों को काबू करने का त्यौहार जल्लीकट्टू मुख्यतः किस राज्य में मनाया जाता है? तमिलनाडु राज्य में मनाया जाता है। जल्लीकट्टू त्यौहार जो है ये तमिलनाडु राज्य में मनाया जाता है। भारत की पहली मुस्लिम महिला शासक रजिया सुल्तान किस तुर्की शासक की बेटी थी? शमसुद्दीन इल्तुतमिश की बेटी थी। रजिया सुल्तान जो है ये इल्तुतमिश की बेटी थी। ओलंपिक खेलों के प्रतीक में छल्लों में कितने रंग होते हैं? पांच रंग होते हैं। लक्ष्मी नारायण शास्त्री का संबंध किस नृत्य शैली से है? कुचिपुड़ी नृत्य शैली से है। और कुचिपुड़ी जो है ये दोस्तों आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है, आंध्र प्रदेश का क्लासिकल डांस है कुचिपुड़ी। सूती वस्त्र कैलिको की उत्पत्ति किस राज्य से हुई थी? केरला राज्य से हुई थी दोस्तों, केरल से। अगला प्रश्न, भारत में अखिल भारतीय टेनिस संघ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बीस में हुई थी, नाइनटीन ट्वेंटी में। सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा किस आंदोलन का नेतृत्व किया गया था? बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा। अवध पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने कब कब्जा किया था? अठारह सौ छप्पन में कब्जा किया था। शास्त्रीय गायिका गिरजा देवी हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के किस स्वरूप में पारंगत थी? ठुमरी में दोस्तों पारंगत थी ये, ठुमरी में। अगला प्रश्न, दिल्ली सुल्तान के अधीन प्रशासन की भाषा कौन सी थी? फारसी भाषा थी। मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मिजोरम राज्य में स्थित है। कोलकाता में भारतीय संग्रहालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1814 ईस्वी में की गई थी। 1814 में भारतीय संग्रहालय की स्थापना की गई थी। कहां पर? कोलकाता शहर में। फारसी इतिहासकारों ने मुस्लिम सुल्तानों का वर्णन किस रूप में किया था? ईश्वर की छाया रूप में मुस्लिम सुल्तानों का वर्णन किया है, वर्णन किया है फारसी इतिहासकारों ने। अगला प्रश्न, किसी द्रव का उसके क्वथनांक से कम किसी भी तापमान पर गैस में परिवर्तन होने को क्या कहा जाता है? वाष्पीकरण कहते हैं, वेपराइजेशन कहा जाता है। राष्ट्रीय नमक सत्याग्रह स्मारक कहाँ पर स्थित है? गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मंदाकिनी नदी अलकनंदा नदी से किस स्थान पर मिलती है? रुद्रप्रयाग में मिलती हैं। कौन सा खेल यूथ हंट कप से संबंधित है? तो लॉन टेनिस है दोस्तों, लॉन टेनिस है जो यूथ हंट कप से संबंधित है। तुलसीदास की रचना रामचरितमानस किस भाषा में लिखी गई है? अवधी भाषा में लिखी गई है दोस्तों। रामचरितमानस की रचना की गई है अवधी भाषा में तुलसीदास के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुगल बादशाह अकबर की मृत्यु किस वर्ष में हुई थी? 1605 ईस्वी में हुई थी। 1605 में अकबर की मृत्यु हुई थी। श्रीलंका की सबसे लंबी नदी कौन सी है? महाबेली गंगा है। महाबेली गंगा जो है इस श्रीलंका की सबसे लंबी नदी है। दिल्ली में लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने करवाया था दोस्तों। शाहजहां ने लाल किले का निर्माण करवाया था। किस फसल के उत्पादन के लिए प्रति हेक्टेयर अधिकतम पानी की आवश्यकता होती है? गन्ना के उत्पादन के लिए होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लॉर्ड रिपन द्वारा हंटर कमीशन की नियुक्ति किस वर्ष में की गई थी? अठारह में की गई थी, 1882 में की गई थी। हृदय के एक चक्र में मछली के हृदय से कितनी बार रक्त गुजरता है? एक बार गुजरता है दोस्तों, एक बार। भारतीय दंड संहिता किस धारा के तहत ताक झांक एक अपराध है? तो धारा तीन सौ चौवन सी के तहत, धारा तीन सौ चौवन सी के तहत ताक झांक एक अपराध है, एक, एक अपराध होता है ताक झांक धारा तीन सौ चौवन सी के तहत। भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित होने वाले पहले संगीतकार कौन थे? एम एस सुब्बुलक्ष्मी थे दोस्तों। एम एस सुब्बुलक्ष्मी पहली संगीतकार हैं जो भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित की गई थी। ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1920 में की गई थी। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना 1920 में की गई थी। उन्नीस सौ इक्यावन में राष्ट्र ने पहले एशियाई खेलों की मेजबानी की थी। भारत ने किया था दोस्तों। भारत ने भारत ने पहले राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी की थी उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। कश्मीर के पुरुषों और महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले पारंपरिक पोशाक को क्या कहते हैं? फेरन कहा जाता है, फेरन कहते हैं। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध किसने जीता था? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने जीता था और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सिराजुद्दौला को हराया था प्लासी के युद्ध में सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में।
इंडक्शन मोटर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? निकोला टेस्ला के द्वारा इंडक्शन मोटर का आविष्कार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1870 में भारतीय लोक सेवा के पहले भारतीय सदस्य कौन बने थे? सत्येंद्र नाथ टैगोर भारतीय, भारत के पहले सिविल सेवक बने थे सत्येंद्र नाथ टैगोर 1870 ईस्वी में। भूकंप को पहचानने और उन्हें रिकॉर्ड करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? सिस्मोग्राफ का प्रयोग किया जाता है। भारत के किस राज्य में 12 वर्षों में एक बार मनाया जाने वाला त्यौहार महामघम मनाया जाता है? तमिलनाडु राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानीपत की तीसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? 14 जनवरी 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ी गई थी 14 जनवरी 1761 में। भारत की जनसंख्या इतिहास में किस वर्ष को महान विभाजन वर्ष के रूप में जाना जाता है? तो 1921 को दोस्तों 1921 को महान विभाजन वर्ष के नाम से जानते हैं भारतीय जनसंख्या इतिहास में। महापरिनिर्वाण से पहले बुद्ध ने अपना अंतिम उपदेश कहाँ पर दिया था? वैशाली में दिया था दोस्तों, वैशाली में अपना अंतिम उपदेश दिया था बुद्ध ने, वैशाली में अपना अंतिम उपदेश दिया था महापरिनिर्वाण के पहले। भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान किसने रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत की थी? कैप्टन अलेक्जेंडर रेड ने रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत किया था कैप्टन अलेक्जेंडर रेड ने। 1955 से पूर्व किस बैंक को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था? भारतीय स्टेट बैंक को एसबीआई को जानते थे 1955 से पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को। पंजाब का कौन सा त्यौहार पारंपरिक रूप से रबी फसलों की कटाई से संबंधित है? बैसाखी है दोस्तों, बैसाखी। एशियन गेम्स ने भारत में पहली बार फुटबॉल का स्वर्ण पदक कब जीता था? उन्नीस सौ इक्यावन में जीता था। नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया था धर्मपाल ने और नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी दोस्तों कुमार गुप्त प्रथम ने। कुमार गुप्त प्रथम ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी कुमार गुप्त प्रथम ने और विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया था धर्मपाल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंदावर की लड़ाई किसके बीच हुई थी? मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच हुई थी, जिसमें मोहम्मद गोरी जीत गया था और जयचंद हार गया था। भारतीय संविधान के किस भाग में राष्ट्रपति के चुनाव संबंधित नियमों का वर्णन किया गया है? तो भाग पाँच में किया गया दोस्तों, भाग पाँच में राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी रूल बताए गए हैं, नियम बताए गए हैं। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय संसद में मंत्रिपरिषद की भूमिकाओं और जिम्मेदारियों का वर्णन करता है? तो अनुच्छेद चौहत्तर है दोस्तों, आर्टिकल 74 है। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है, 24 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल बादशाह अकबर के किस वित्त मंत्री ने दहसाला नामक कराधान प्रणाली की शुरुआत की थी? राजा टोडरमल ने किया था। दहसाला प्रणाली की शुरुआत राजा टोडरमल ने किया था। सत्रह सौ छप्पन में अलीवर्दी खान के बाद बंगाल के नवाब कौन बने थे? सिराजुद्दौला बने थे। मिस्मी जनजाति द्वारा मनाया जाने वाला त्यौहार कौन सा है? तो मिस्मी जनजाति दोस्तों रहे त्यौहार मनाती हैं। रहे त्यौहार के अलावा एक त्यौहार और है दोस्तों, केह में हा त्यौहार है, के में आ त्यौहार है, के में हा त्यौहार और रहे त्यौहार हैं जो मिस्मी जनजाति मनाती हैं और मिस्मी जनजाति तमिलनाडु राज्य में निवास करती हैं। लोथल स्थल पर हड़प्पा सभ्यता के किस अवशेषों की खोज किसने की थी? एस आर राव ने किया था दोस्तों। एस आर राव ने लोथल स्थल पर हड़प्पा सभ्यता के अवशेषों की खोज की थी एस आर राव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, धोलावीरा और लोथल की प्राचीन हड़प्पा बस्तियां वर्तमान भारतीय राज्य में स्थित हैं। गुजरात में स्थित है दोस्तों, गुजरात राज्य में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा अस्पृश्यता को समाप्त किया गया? अनुच्छेद सत्रह के द्वारा, आर्टिकल सेवनटीन के द्वारा छुआछूत यानी कि अस्पृश्यता को समाप्त कर दिया गया। सर्वोच्च भारतीय नागरिक पुरस्कार भारत रत्न किस वर्ष में आरंभ किया गया था? उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न की शुरुआत हुई थी, नाइनटीन फिफ्टी फोर में। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह नारा किसने दिया था? बाल गंगाधर तिलक ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी नदियां एक दूसरे के लगभग समानांतर बहती हैं लेकिन विपरीत दिशाओं में खुद को खाली कर देती हैं? तो नर्मदा और ताप्ती नदियां हैं दोस्तों। नर्मदा नदी जो है ये बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। नर्मदा नदी कहाँ पर गिरती हैं? बंगाल की खाड़ी में। बंगाल की खाड़ी में नर्मदा नदी गिरती है। और ताप्ती नदी जो है ये अरब सागर में गिरती हैं। ताप्ती नदी कहाँ पर गिरती हैं? अरब सागर में गिरती हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उच्चतम न्यायालय को याचिकाएं जारी करने की शक्ति प्रदान की गई हैं? अनुच्छेद बत्तीस के तहत प्रदान की गई हैं। अगला प्रश्न है कि बारह सौ बानवे बारह सौ चौरानबे के मध्य मार्को पोलो किस देश से भारत आया था? वेनिस से भारत आया था दोस्तों, वेनिस से भारत आया था। पालकोंडा की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित हैं? आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायत का सदस्य बनने के लिए कितनी न्यूनतम आयु आवश्यक है? इक्कीस वर्ष आयु आवश्यक होती है पंचायत पंचायत का सदस्य बनने के लिए। बूढ़ी दिहांग किस नदी के सहायक नदी है? ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है बूढ़ी दिहांग। उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र भारत की प्रथम कैबिनेट में शिक्षा विभाग का प्रभार किसके पास था? मौलाना अबुल कलाम आजाद के पास था। इंडिका पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? मेगस्थनीज की पुस्तक है। इंडिका पुस्तक जो है मेगस्थनीज की पुस्तक है। दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत का संविधान लिखने वाली संविधान सभा में कुल कितने सदस्य थे? दो सौ निन्यानवे सदस्य थे, टू नाइन्टी नाइन सदस्य थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक चक्र से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? नीरजा भनोट थी। इंसान की आंख कैमरे की तरह होती है, इसके लेंस प्रणाली को क्या कहा जाता है जिस पर प्रतिबिंब यानी कि इमेज बनता है? रेटिना कहते हैं दोस्तों, रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है और रेटिना जो है दोस्तों ये रेटिना पर ही प्रतिबिंब बनता है और आंख का जो कॉर्निया होता है दोस्तों वो वो किसी को दान भी दिया जा सकता है। सरकार के कुल राजस्व और कुल व्यय के बीच के अंतर को क्या कहा जाता है? राजकोषीय घाटा कहते हैं। फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य कौन घोषित करता है? कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय न्यूनतम घोषित करता है। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय घोषित करता है न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृषि की उस शाखा को क्या कहा जाता है जो बागवानी फसलों जैसे फल, सब्जियां और सजावटी पौधों से संबंधित हैं? तो बागवानी कहते हैं दोस्तों, बागवानी कहा जाता है। चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा में स्थित है दोस्तों, उड़ीसा में चिल्का झील स्थित है। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? बहादुर शाह द्वितीय था दोस्तों, बहादुर शाह द्वितीय अंतिम मुगल सम्राट था। विटामिन के का दूसरा नाम क्या है? फिलोक्विनोन है दोस्तों, फिलोक्विनोन जो है विटामिन के का दूसरा नाम है फिलोक्विनोन। मानव शरीर की सबसे छोटी और सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? सबसे छोटी हड्डी है स्टेपीज और सबसे लंबी हड्डी है दोस्तों फीमर, जो कि जांघ की हड्डी होती है। और जो स्टेपीज होती है दोस्तों ये कहाँ पाई जाती है? कान में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमालय की पर्वत चोटी धौलावीरा कहाँ पर स्थित है? नेपाल में स्थित है धौलावीरा। लेटराइट मिट्टी में कौन सा ऑक्साइड कम होता है? सिलिकॉन कम होता है लेटराइट मिट्टी में। राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम के तहत नियम कब लागू हुए? जुलाई 2004 में नियम लागू किए गए थे। कौन सा शहर विजयनगर के मध्यकालीन हिंदू राज्य से संबंधित अपने खंडरों के लिए प्रसिद्ध है? तो हम्पी शहर है दोस्तों, कर्नाटक का हम्पी शहर है। किस राष्ट्रीय आंदोलन में पहली बार बड़े पैमाने पर महिलाओं की भागीदारी देखी गई थी? सबने अवज्ञा आंदोलन में देखी गई थी। तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। ओलंपिक रिंग पहली बार सार्वजनिक रूप से कब प्रस्तुत किए गए थे? 1913 में पहली बार सार्वजनिक रूप से प्रस्तुत किए गए थे। भारतीय संविधान दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को मनाते हैं, क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान बनकर तैयार हुआ था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, इसीलिए 26 नवंबर को भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है। महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाले पहले गुप्त सम्राट कौन थे? चंद्रगुप्त प्रथम थे।
स्वतंत्र भारत का पहला आम चुनाव कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था। यदि प्रकाश एक दूसरे के सामने रखे गए तो दर्पणों, दो दर्पणों से परावर्तित हो तो कितने प्रतिबिंब बनेंगे? अनंत प्रतिबिंब बनते हैं दोस्तों, इन्फिनाइट प्रतिबिंब बनते हैं। अकबर के दरबार में नवरत्नों में शामिल महेश दास किस नाम से लोकप्रिय थे? बीरबल के नाम से लोकप्रिय थे। सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी में सिखों सिखों के नौवें गुरु श्री गुरु तेग बहादुर की हत्या किसने की थी? औरंगजेब ने किया था दोस्तों, गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने किया था। हड़प्पा कालीन स्थल रंगपुर भारत के किस वर्तमान राज्य में स्थित है? गुजरात में स्थित है रंगपुर। 1932 में पूना समझौता किसके बीच हुआ था? महात्मा गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच पूना समझौता हुआ था, जिसे पूना पैक्ट भी कहते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद बहत्तर किससे रिलेटेड है? अनुच्छेद बहत्तर में दोस्तों राष्ट्रपति की माफी देने की शक्ति यानी कि क्षमादान की शक्तियां बताई गई हैं आर्टिकल 72 में। खेलों में उत्कृष्टता से संबंधित पुरस्कार कौन सा है? द्रोणाचार्य पुरस्कार है जो, जो कि खेलों में उत्कृष्टता से संबंधित हैं, द्रोणाचार्य पुरस्कार हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन ए किससे रिलेटेड है? मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है आर्टिकल इक्यावन ए। दारा शिकोह के पिता का क्या नाम था? शाहजहां नाम था दोस्तों, शाहजहां जो है दारा शिकोह का पिता था। भारतीय संविधान के किस संशोधन के द्वारा लोकसभा सीटों की संख्या को 525 से बढ़ाकर 545 किया गया था? तो इकतीसवां संविधान संशोधन था जिसके द्वारा लोकसभा की सीटों को 525 से बढ़ाकर 545 कर दिया गया। किस अधिनियम के तहत यह कहा गया कि 18 वर्ष से कम आयु का कोई भी व्यक्ति किसी भी सार्वजनिक स्थान पर वाहन नहीं चलाएगा? तो मोटर, मोटर वाहन अधिनियम 1988 के तहत कहा गया था। मोटर वाहन अधिनियम 1988 के तहत कहा गया था। किस भारतीय राज्य को लाल नदी और नीली पहाड़ियों की भूमि के नाम से जाना जाता है? असम राज्य को जाना जाता है दोस्तों, अच्छा असम स्टेट को। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेशों की घोषणा करने की शक्ति किसके पास होती है? भारत के राष्ट्रपति के पास होती है। पौधों को प्रकाश संश्लेषण के लिए किस गैस की आवश्यकता होती है? कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2 की आवश्यकता होती है प्रकाश संश्लेषण के लिए, और इसके अलावा प्रकाश की, प्रकाश की भी आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न है कि गरीबी और अन ब्रिटिश शासन भारत में पुस्तक के लेखक कौन है? गरीबी और अन ब्रिटिश शासन भारत में इस पुस्तक के लेखक हैं दोस्तों दादा भाई नौरोजी हैं। दादा भाई नौरोजी हैं। शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? स्लैश एंड बर्न के नाम से भी जाना जाता है शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को।
सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल पर महान स्नानागार की खोज की गई थी? मोहनजोदड़ो स्थल पर की गई थी। अठारहवीं शताब्दी में पैदल सेना के सैनिकों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली भारी बंदूक को क्या कहा जाता था? मस्कट कहते थे दोस्तों, मस्कट कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जास्कर और लद्दाख पर्वत श्रेणियों के बीच कौन सी नदी बहती है? सिंधु नदी बहती है। लद्दाख और जास्कर पर्वत श्रेणियों के बीच में सिंधु नदी बहती है। किस संगठन ने 16 अगस्त 1946 को सीधी कार्रवाई का दिवस घोषित किया था? मुस्लिम लीग ने घोषित किया था। माइकल फेल्प्स किस खेल से संबंधित हैं? तैराकी से संबंधित हैं दोस्तों। माइकल फेल्प्स जो हैं ये तैराकी से रिलेटेड हैं। बंगाल धीरे धीरे मुगल चित्रण से किसके नेतृत्व में अलग हो गया था? मुर्शिद कुली खान के नेतृत्व में अलग हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पहले आधुनिक ओलंपिक खेल सोलह छः अप्रैल अठारह सौ छियानवे को कहां पर आयोजित किए गए थे? एथेंस में आयोजित किए गए थे पहले ओलंपिक खेल 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे को। मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर का आक्रमण किया था। 712 ईस्वी में सिंध पर पहला अरब आक्रमण किया गया था, किसके द्वारा? मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा। रंगनाथिट्टू बर्ड सेंचुरी कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक में स्थित है। सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट कहाँ पर है? विंबलडन में है दोस्तों, विंबलडन में स्थित है। उच्च एशिया के रीढ़ के रूप में किस श्रेणी को जाना जाता है? काराकोरम श्रेणी को जाना जाता है उच्च एशिया की रीढ़ के रूप में। द्वितीय विश्व युद्ध में अपने पक्ष में पूर्ण भारतीय सहयोग प्राप्त करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने भारत में कौन सा मिशन शुरू किया था? क्रिप्स मिशन की शुरुआत की थी, क्रिप्स मिशन की। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा लगाया गया खराज कर किसके उपज के लगभग कितने प्रतिशत के बराबर था? पचास प्रतिशत के बराबर था दोस्तों, उपज के लगभग पचास प्रतिशत के बराबर था खराज कर। पेन गंगा किस नदी की सहायक नदी है? गोदावरी नदी की सहायक नदी है पेन गंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां उल्लिखित हैं? बारह अनुसूचियां बताई गई हैं भारतीय संविधान में। होशंग शाह ने अपनी राजधानी यानी कि कैपिटल किस स्थान पर बनाई थी? मंडू में बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक के कंधार शिलालेख की खोज किस वर्ष में की गई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। एचआईवी वायरस का संक्षिप्त रूप क्या है? ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस होता है। ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस होता है। एचआईवी का full form human immunodeficiency virus होता है। विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया था? चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन ने दिया था। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ किससे संबंधित हैं? संवैधानिक संशोधन से संबंधित हैं, आर्टिकल 368।
महासागर का उथला हिस्सा जो एक ढलवा या उससे भी कम की औसत ढलान दिखाता है, क्या कहलाता है? महाद्वीपीय शेल्फ कहलाता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में समान नागरिक सुनिश्चित करने का प्रयास किया गया है? अनुच्छेद चौवालीस में किया गया है दोस्तों, जो कि बताया गया है दोस्तों भारतीय संविधान के नीति निर्देशक सिद्धांतों में, यानी कि डीपीएसपी में बताए गए हैं आर्टिकल 44। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री भारत का प्राइम मिनिस्टर होता है। भारत में पहला पूर्ण जनगणना कब की गई थी? पहली पूर्ण जनगणना दोस्तों अठारह सौ इक्यासी में की गई थी। किसके शासनकाल में? लॉर्ड रिपन के शासनकाल में। लॉर्ड रिपन के शासनकाल में पहली पूर्ण जनगणना हुई थी अठारह सौ इक्यासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु नदी के जल उपयोग का कितना प्रतिशत भारत कर सकता है? सिंधु नदी का 20 परसेंट जल भारत उपयोग कर सकता है। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों और राज्य विधानसभाओं के द्वारा भारत के राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। भारतीय संविधान के मूल लेख में कितने अनुच्छेद हैं? तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद हैं भारतीय संविधान के मूल लेख में। आपातकाल के दौरान कौन से मौलिक अधिकार निलंबित नहीं किए जा सकते हैं? तो अनुच्छेद 20 और 21 हैं जो आपातकाल में भी निलंबित नहीं किए जा सकते हैं। आर्टिकल 20 एंड 21 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक में भारत के पहले ध्वजावाहक का नाम क्या था? पूर्णिमा बनर्जी थी। कौन सी रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है और देश की जलवायु को प्रभावित करती है? तो कर्क रेखा है दोस्तों। कर्क रेखा भारत के कुल आठ स्टेट से होकर गुजरती है, कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है। महात्मा गांधी श्रृंखला के दो सौ रुपये के बैंक नोट के पिछले भाग पर किसका चित्र है? मंगलयान का चित्र है दोस्तों। दो हजार, दो हजार के नोट पर दोस्तों, दो हजार के नोट पर मंगलयान का चित्र है। किस मौर्य साम्राज्य में कलिंग युद्ध लड़ा गया था? सम्राट अशोक के समय सम्राट अशोक ने ही कलिंग युद्ध लड़ा था और कलिंग युद्ध दोस्तों दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग युद्ध हुआ था, जिसमें अशोक की जीत हुई थी और इस युद्ध के बाद ही सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म को ग्रहण कर लिया था। सातवीं पंचवर्षीय योजना के मुख्य उद्देश्यों में से एक क्या था? खाद्यान्नों के उत्पादन में वृद्धि इसका मुख्य उद्देश्य था। महात्मा गांधी श्रृंखला के पचास रुपए के बैंक नोट का आधार रंग क्या है? फ्लोरेसेंट नीला है दोस्तों, फ्लोरेसेंट नीला है। पचास रुपए के बैंक नोट का जो रंग है दोस्तों फ्लोरेसेंट नीला है। स्वतंत्रता के समय भारत की लगभग कितने प्रतिशत जनसंख्या कृषि पर डिपेंड थी? 75 परसेंट जनसंख्या थी जो केवल कृषि पर निर्भर थी स्वतंत्रता के समय। किस उद्योग में माइक्रोचिप से लेकर टेलीविजन तक उत्पादों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है? इलेक्ट्रॉनिक्स में शामिल है, इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग में।
बैडमिंटन में प्रत्येक खेल में कितने अंक होते हैं? 21 अंक होते हैं। भारतीय संविधान में अंतिम अनुच्छेद को कितनी संख्या दी गई थी? अंतिम अनुच्छेद को तीन सौ पंचानवे संख्या दी गई थी, यानी कि जो भारतीय संविधान है, मूल संविधान जो है, मूल संविधान में दोस्तों कुल तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं। मांस और मर्चेंटिया किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं? ब्रायोफाइटा के अंतर्गत आते हैं। उन्नीस सौ अट्ठावन में डोवर से कैलिस तक इंग्लिश चैनल को पार करने वाले पहले भारतीय कौन थे? मिहिर सेन थे दोस्तों, मिहिर सेन पहले भारतीय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस शास्त्रीय नृत्य रूप की रचना सोलहवीं शताब्दी में वैष्णव संत महापुरुष शंकर देव द्वारा की गई थी? तो सत्रिया क्लासिकल डांस की रचना की गई थी महापुरुष शंकर देव के द्वारा। और सत्रिया जो है दोस्तों ये असम का क्लासिकल डांस है, असम स्टेट का। यूनानी शासकों में से किसने मेगस्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था? सेल्यूकस निकेटर था दोस्तों, जो कि सिकंदर के सेनापति था। इसने चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में मेगस्थनीज को भेजा था। मेगस्थनीज की पुस्तक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इंडिका पुस्तक है, जो कि मेगस्थनीज की पुस्तक है, जो कि मौर्य इतिहास के बारे में हमें जानकारी प्राप्त करती हैं, देती हैं, मौर्य इतिहास के बारे में जानकारी देती हैं इंडिका पुस्तक। भारत में गरीबी रेखा का आकलन करने के लिए कौन सा संगठन सर्वेक्षण करता है? एनएसएसओ होता है, एनएसएसओ संगठन है। कौन सा जलमार्ग अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ता है? तो पनामा नहर है जो अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ता है। देश के राष्ट्रपति को उनके पद से हटाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? महाभियोग कहते हैं, इम्पीचमेंट कहा जाता है, जो कि अनुच्छेद इकसठ में, आर्टिकल इकसठ में बताए गए हैं। और ये दोस्तों अमेरिका के संविधान से अपनाए गए हैं। इम्पीचमेंट की प्रक्रिया कहाँ से ले गए हैं? अमेरिका के संविधान से ले गए हैं। लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ चौवन में झांसी का विलय किस नीति के तहत किया था? विलय नीति के तहत किया था। उत्तर भारत के लोग किस त्यौहार पर देवी लक्ष्मी और भगवान गणेश की एक साथ पूजा करते हैं? दीपावली त्यौहार पर करते हैं। स्वतंत्रता के बाद भारत में पहली पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में पहली पंचवर्षीय योजना की शुरुआत हुई और ये उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक चली थी। और इसका मुख्य उद्देश्य था दोस्तों गेहूं गेहूं के उत्पादन को बढ़ाना, यानी कि कृषि पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना इसका उद्देश्य था। और पहली पंचवर्षीय योजना में दोस्तों गेहूं का उत्पादन सबसे ज़्यादा बढ़ा था, गेहूं। अगला प्रश्न है कि 2003 में सबसे कम आयु में पद्म विभूषण प्राप्त करने वाली भारतीय नर्तकी का नाम क्या था? सोनल मानसिंह था। गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर किस वर्ष किए गए थे? 1931 में किए गए थे। एक बजट दस्तावेज जो किसी विशेष वित्तीय वर्ष के लिए सरकार की राजस्व प्राप्तियों और राजस्व व्यय से संबंधित होता है, क्या कहलाता है? राजस्व बजट कहलाता है। राष्ट्रपति को उनके पद से हटाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? महाभियोग कहते हैं, इम्पीचमेंट कहा जाता है।
सम्राट अशोक ने अपनी शासन व्यवस्था के तहत किसकी स्थापना की थी? धर्म विजय की स्थापना की थी। 1906 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन की किसका समर्थन करता था? करता था स्वराज का समर्थन करता था दोस्तों। लाहौर अधिवेशन जो है स्वराज का समर्थन करता था। उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन बने थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले उप प्रधानमंत्री बने थे 1947 में। भारत के किस शहर को गुलाबी नगर के नाम से जाना जाता है? तो राजस्थान का जयपुर शहर है जिसे गुलाबी नगर के नाम से जाना जाता है। इस महासागर को दक्षिण महासागर के रूप में भी जाना जाता है। अंटार्कटिक महासागर को दक्षिण महासागर के रूप में भी जानते हैं। ट्रेड यूनियन आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? 1920 में हुई थी। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के तहत मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करने पर न्यायालय से अपील की जा सकती है? तो अनुच्छेद 32 के तहत न्यायालय से अपील की जा सकती है, आर्टिकल 32 के तहत। किस ग्रंथ को भारतीय संविधान की प्रेरणा का स्रोत माना जाता है? गीता ग्रंथ को माना जाता है। अगला प्रश्न है कि आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? 1875 में आर्य समाज की स्थापना हुई थी। दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी 1875 में। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में सुभाष चंद्र बोस की भूमिका क्या थी? आजाद हिंद फौज की स्थापना किसने की थी? तो याद रखिएगा सुभाष चंद्र बोस ने किया था। भारतीय संविधान का निर्माण कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान का निर्माण हुआ था। यहाँ पर गलत हो गया दोस्तों, 26 नवंबर होगा दोस्तों, 26 नवंबर, 26 नवंबर यहाँ पर याद रखिएगा दोस्तों, 26 नवंबर उन्नीस सौ पचास होगा। 26 नवंबर उन्नीस सौ पचास को भारतीय संविधान बनकर तैयार हुआ था और 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था? तो ये भी याद रखिएगा, 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान पूरी तरीके से लागू कर दिया गया था, 26 जनवरी 1950 को। किस अनुच्छेद के तहत भारत में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? अनुच्छेद 356 के तहत किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है और पहली बार पंजाब राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था, पंजाब राज्य में। स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? 1905 में स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई थी। गुलामी से मुक्ति के लिए महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन चलाया था? नमक सत्याग्रह आंदोलन चलाया था। किस कानून के तहत भारतीय संसद का निर्माण किया गया था? भारतीय संविधान के तहत, भारतीय संविधान कानून के तहत भारतीय संसद का निर्माण किया गया था। भारत की स्वतंत्रता के लिए असहमति और सामूहिक आंदोलन किसके द्वारा चलाए गए थे? महात्मा गांधी के द्वारा चलाए गए थे। किस आंदोलन के दौरान सत्याग्रह की अवधारणा का विकास हुआ था? असहयोग आंदोलन के दौरान हुआ था।
भारत में संविधान की बारहवीं अनुसूची में क्या शामिल है? केंद्र और राज्य की शक्तियां शामिल हैं। किस भारतीय नेता ने गृह युद्ध का प्रयोग किया था? सुभाष चंद्र बोस ने गृह युद्ध का प्रयोग किया था, सुभाष चंद्र बोस ने। किस संगठनों की स्थापना के बाद भारत के स्वतंत्रता संग्राम में तेजी आई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के बाद स्वतंत्रता संग्राम में तेजी आई थी और कांग्रेस की स्थापना 1885 में की गई थी। 1885 में कांग्रेस की स्थापना की गई थी किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम के द्वारा। ए ओ ह्यूम के द्वारा कांग्रेस की स्थापना की गई थी 1885 में। बंदूकें बोलती हैं किसकी प्रसिद्ध उक्ति है? सुभाष चंद्र बोस की उक्ति है। अगला प्रश्न, 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद किसके नेतृत्व में भारतीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन शुरू किया था? महात्मा गांधी के नेतृत्व में शुरू किया था। तिलक की उपाधि किसे दी गई थी? बाल गंगाधर तिलक को दी गई थी। स्वराज का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने स्वराज का नारा दिया था, महात्मा गांधी ने। किस वर्ष भारत ने स्वतंत्रता प्राप्त की थी? 1947 में प्राप्त किया था दोस्तों। 1947 में भारत ने आज़ादी प्राप्त की थी और 1950 में भारत गणतंत्र बना था 1950 में। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? इंदिरा गांधी भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी और भारत की प्रथम महिला वित्त मंत्री भी इंदिरा गांधी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में किस वर्ष सामाजिक न्याय की अवधारणा को संविधान में शामिल किया गया था? 1950 में शामिल किया गया था। जैन धर्म की स्थापना कब हुई थी? छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जैन धर्म की स्थापना हुई थी और बौद्ध धर्म की स्थापना भी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हुई थी। गांधी जी का नाम किस आंदोलन से जुड़ा है? असहयोग आंदोलन जो है ये दोस्तों शुरुआत की थी, महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 का महत्व क्या है? तो जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा दिया गया था अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के तहत भारत में राज्य के किसी भी इंसान के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता है? तो अनुच्छेद 15 के तहत देश के किसी भी किसी भी व्यक्ति के साथ, किसी भी इंसान के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता है। आर्टिकल 15 के तहत किसी भी व्यक्ति के साथ लिंग, धर्म या फिर स्थान के साथ, स्थान के अनुसार किसी भी इंसान के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता है। अनुच्छेद 15 जो दोस्तों ये मूल अधिकारों में बताए गए हैं। मूल अधिकारों में अनुच्छेद 15 बताए गए हैं और मूल अधिकार जो है दोस्तों ये भाग 3 बताए गए हैं। भाग 3 के अनुच्छेद 12 से 35 में मूल अधिकार बताए गए हैं और भाग 3 को दोस्तों भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा गया क्वेश्चन है, मैग्ना कार्टा किसे कहते हैं भारत का? तो भाग 3 को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है।
दोस्तों हमने जो ई बुक लॉन्च किया है दोस्तों प्राचीन भारत का इतिहास, इसे आप बाय ज़रूर करिएगा दोस्तों। इसमें लिमिटेड चीज़ें दी गई हैं, फालतू चीज़ों को अगर आपको नहीं पढ़ना है, सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ों को पढ़ना है तो आप इस ई बुक को जरूर बाय करिएगा दोस्तों। मात्र फिफ्टी नाइन रुपये की ये ई बुक है, फिफ्टी नाइन रुपये में आप इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। कुछ इस तरह से इस ई बुक को डिजाइन किया गया है। हर एक चैप्टर के बाद तो उस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन दिए गए हैं जो आपके पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं, तो आप इस ई बुक को जरूर बाय करिएगा दोस्तों। और इसके अलावा जीके संजीवनी ई बुक को आप जरूर बाय करिएगा। इसमें इतिहास, संविधान, भूगोल, अर्थशास्त्र, सामान्य विज्ञान और इसके अलावा स्टैटिक जीके के क्वेश्चन भी इसमें इंक्लूड किए गए हैं, तो इससे बाय जरूर करिएगा। पाँच हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन इस ई बुक में दिए गए हैं, मात्र फिफ्टी नाइन रुपये की ये ई बुक है, तो इसे भी आप ज़रूर बाय करिएगा दोस्तों। इसका डेमो भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसे लगी एंड कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ऐसी और भी वीडियो चाहिए तो हम ऐसी और भी वीडियो जरूर बनाएंगे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, और इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल को भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन व्हाट्सएप और टेलीग्राम दोनों पर प्रोवाइड किए जाते हैं वीडियो अपलोड करने से पहले। तो टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, इस पर आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाती हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।